नमस्कार, Arise News में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
बिहार पंचायत चुनाव में चुनाव प्रचार चरम पर है। Arise News बिहार पंचायत चुनाव पर लगातार ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रहा है ताकि जनता को अपने भावी नुमाइंदों के चाल चरित्र और मैनिफेस्टो के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिल सके और वो विवेकपूर्ण ढंग से मतदान कर सकें। आज हमारी टीम पहुंची छपरा की पुरुषोत्तमपुर पंचायत, जहां से मीना देवी सरपंच प्रत्याशी हैं। मीना देवी का परिवार वर्षों से राजनीति में है और इस परिवार ने 11 वर्षों तक सरपंच के रूप में पंचायत के लोगों की सेवा की है। मीना देवी जहां पाँच वर्षों तक सरपंच रह चुकी हैं, तो वहीं उनके पति रविंद्र पांडे भी पाँच वर्षों तक सरपंच की कुर्सी संभाल चुके हैं। आज भी लोग इस परिवार के कार्यकाल को याद करते हैं, जब पंचायत के केस पंचायत में ही निपटा लिए जाते थे। मीना देवी कहती हैं कि अगर पंचायत की जनता ने उन्हें फिर से सरपंच बनाया तो पंचायत में न्याय के साथ विकास होगा। मीना देवी का आज 10 बजे से नामांकन भी है। इसके चलते मीना देवी ने लोगों से अपील की है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनके नामांकन में पहुंचें और उनकी हौसला अफजाई करें।
हैं पंचायत चुनाव का विशेष खबरनामा और हमारे साथ पंचायत चुनाव के विशेष अभियान कार्यक्रम के तहत ग्राम पंचायत राज पुरुषोत्तमपुर से सरपंच प्रत्याशी के सहयोगी मुखातिब हो रहे हैं। क्योंकि बतलाते चलें कि 2006 से लेकर 2011 के कार्यकाल में जनता ने इनको बड़ी मान सम्मान दे करके सरपंच चुनाव और इनके पत्नी को भी सौभाग्य मिला। सबसे पहले शुरुआत करेंगे कि पंचायत की जनता बतला रही है कि रविंद्र पांडे का जो जनाधार है या उनका काम करने का जो अंदाज है वो पसंद आ रही है और पब्लिक सर्वे के आधार पर हम लोग आपसे मिल रहे हैं, लाखों लाख लोग देख रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे सर आप?
सबसे पहले तो हम इस पंचायत के धरती को नमन करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद जी।
उसके बाद इस पंचायत के जनता को बड़ बुजुर्ग, माता, बहन, नौजवान साथी लोगों का हार्दिक अभिनंदन करेंगे।
धन्यवाद जी। सवाल मेरा यह है कि अगर जनता आपको मौका दी, आपके धर्मपत्नी को, चूंकि महिला सीट है, तो आपकी क्या कोशिश रहेगी इस बार ग्राम कचहरी में, चूंकि न्याय और विकास दोनों चीज आप लोगों को दिया जा रहा है?
हम पूर्व में भी सरपंच थे, हमारी पत्नी भी थी, तो हमारे कार्यकाल में जितनी भी समस्याएं आती थी वो हमारे कार्य क्षेत्र में हो या न हो, उससे अपने कार्य क्षेत्र से उठकर भी जो भी समस्या का उसका हम निदान करते थे।
जी।
ब्लॉक से हो, थाना से हो, चाहे गांव में कोई समस्या पैदा हो, उसका निदान जो है हम करते थे।
हाँ। बिल्कुल।
लेकिन आज जो अभी सरपंच है उनको तो मुंह है ये नहीं है। समाज में वो जाते हैं, अगर ब्लॉक में जाए तो सबसे जाके पीछे कुर्सी पर जाके बैठते हैं कि ये कोई हमसे कोई सवाल कुछ न पूछे।
हाँ अच्छा अच्छा।
तो सरपंच का पद है न्याय करना।
न्याय का बिल्कुल।
तो जब हम अपने पब्लिक के समस्या, पब्लिक हमको पाँच वर्ष के लिए चुनती है, जब हम अपने पब्लिक के समस्या को ब्लॉक स्तर पर, थाना स्तर पर, चा, चाहे जहाँ भी हो, नहीं हम रखेंगे तो उसका निदान होगा कहाँ से?
हाँ। हाँ। बिल्कुल। होगा कहाँ से? बिल्कुल बहुत बड़ी बात है जी।
निदान करने की सपना सबका अलग अलग अपना तरीका है।
तरीका है हाँ।
हम जो है समाज से मिल करके अपना जो भी समस्या पैदा होता था उसका निदान करते थे, लेकिन इनको तो उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है।
जी जी।
न न्याय मित्र का कोई काम करता है, न सचिव, उनके बात को कोई कोई, कोई कुछ समझता ही नहीं है, कारण कि उस काम को करने का उनके पास कोई तरीके नहीं है।
जी। नहीं।
हमारा जनता जो है अस्सी परसेंट मेरे साथ है।
पूरा समर्थन आपको मिल रहा है। अब आपसे एक सीधा सवाल कि 2006 और 2011 में जो आपका कार्यकलाप रहा सरपंच पद पर, तो कुछ ऐसे मतलब कामों को बतलाएं जो कि काफी जटिल था, कठिन था, लेकिन दोनों पक्षों को समझा करके मामला समाधान आप करा दिए हो।
हम अपने कार्यकाल में 2006 से लेकर 2011 तक छोटा छोटा समस्या तो मेरे मैं ऐसे ही मैं उस पर निकाल गया, लेकिन बड़ी बड़ी समस्या जो मेरे कार्य क्षेत्र में नहीं था, जैसे मर्डर केस था, तो मैंने अपने समय में छः मर्डर केस के समस्या को समाधान किया है,
हाँ। हाँ हाँ। मैंने प्रयास करके।
प्रयास करके, थाना से जैसे भी हो समाज से सहयोग लेकर के मैंने छः मर्डर को समस्या का समाधान किया है, जबकि उसको हमको देखना नहीं है, लेकिन उसके बावजूद बावजूद भी मैंने उस कार्य को किया है।
जी जी। समाधान। जी। जी। चलिए अब जो है चूंकि नॉमिनेशन की प्रक्रिया चल रही है, प्रखंडों में तमाम अलग अलग पंचायतों के उम्मीदवार पहुंच रहे हैं, नॉमिनेशन का पर्चा दाखिल कर रहे हैं। आप अपने सम्मानित जनता से क्या कुछ अपील करेंगे इस बार के चुनाव को लेकर के, और आपकी नॉमिनेशन कब होने जा रही है, जनता जानना चाहती है।
मैं अपने जनता जनार्दन से हाथ जोड़ करके यह अपील करूंगा कि 25 तारीख को मेरा नॉमिनेशन है, सभी लोग आएँ और इस नॉमिनेशन की जो रैली है उसको सब सफल बनाएं।
सफल बनाएंगे बिल्कुल। देखिए हमारे साथ जो है एक सेवानिवृत्त शिक्षक हैं जो सरपंच साहब के गार्जियन हैं, जो हमसे बातचीत करेंगे। अपना शुभ नाम बताएं सर।
कमलदेव पांडे।
जी, कब आप रिटायर हुए हैं?
उन्नीस सौ निन्यानवे में।
जी, शिक्षा के क्षेत्र में आपने बहुत सारा काम किया, तो कैसा लगा इस क्षेत्र में काम करते हुए?
हाँ। काम करते हुए ठीक लगा हमको, अच्छा लगा भाई।
क्योंकि दो दो बार आपके परिवार में सरपंच जैसा मान सम्मान प्रतिष्ठा इज्जत वाला पद जनता ने दिया, और फिर से तैयारी हो रही है, क्या अपील करेंगे आप पंचायत की जनता से?
हम तो अपील करेंगे कि भाई हम इनको समय दीजिए, माने मौका दीजिएगा तो ये आप लोग सेवा करने को तैयार हैं।
यानी एक मौका दे फिर से ताकि पंचायत का जो व्यवस्था उसको सुधारा जाए।
हाँ सुधारा जाए।
पुरुषोत्तमपुर पंचायत की बात हो रही है तो सबसे पहले एक बार जो सरपंच उम्मीदवार है, महिला सीट है, उनका परिचय हम करा देते हैं। अपना शुभ नाम मैडम बताइए।
मीना देवी।
मीना देवी।
हाँ।
किस पंचायत से चुनाव लड़ रही हैं?
पुरुषोत्तमपुर।
किस पद पर?
सरपंच पद पर।
तो आप पहले भी सरपंच का कुर्सी संभाल चुकी हैं और आपका काम करने का अंदाज बहुत ही अच्छा रहा, जनता बतला रही है। अगर फिर जनता मौका दी तो आपकी क्या कोशिश रहेगी?
रहेगी कि हम करेंगे।
जी, जो भी काम होगा सरपंच का वो बेहतर ढंग से करेंगे।
हाँ। हाँ अच्छा ढंग से करेंगे।
ठीक, किस किस तरह का काम आप लोग करना चाहेंगे?
हमारे यहाँ मेरे जी में तो विकास का कोई काम है नहीं, लेकिन जो भी न्याय संबंधी का काम होगा उस लोग उस उस समस्या को हम मिल करके, जनता से मिल करके, थाना से मिल करके उस समस्या को निदान करेंगे।
हाँ। बिल्कुल। अच्छा, आपके पंचायत पुरुषोत्तमपुर में ये जमीनी विवाद का बहुत सारा मामला आ रहा है, तो कारण क्या है कि जमीनी विवाद का मामला ग्राम कचहरी में हल न हो, नहीं हो रहा है?
इसलिए ग्राम कचहरी में इसलिए हल नहीं हो रहा है कि जो अभी वर्तमान सरपंच है उनको कार्य करने का ढंग ही मालूम नहीं है, तो कैसे उसका समस्या का निदान होगा। मेरे समय में ग्राम कचहरी में जो भी सचिव चाहे न्यायमित्र थे, समय से आते थे, समय से जाते थे। जो भी समस्या पंचायत में आता, ग्राम कचहरी में आता था, उस समस्या को मिलजुल मेरे साथ मिलजुल करके उस समस्या को निदान करते थे। हमने दस वर्ष सेवा किया है और अपने पंचायत का ही नहीं बल्कि प्रखंड के अध्यक्ष बनकर प्रखंड के और अदर पंचायत में भी जाकर के समस्याओं का निदान किया है।
अच्छा। अच्छा, तो बतलाते चलें कि प्रखंड लहलादपुर के सरपंच संघ की अध्यक्षता भी कर चुके हैं और प्रखंड के अध्यक्ष पद पर उन्हें ही सुशोभित किया जाता है, जो इस पद की गरिमा को, योग्यता को समझते हैं। तो आप प्रखंड दो बार, दोनों बार, अच्छा,
दोनों बार, दोनों बार, दोनों बार, हाँ। हम 2006 में हम चुनाव जीते, रविंद्र पांडे, तो हम भी सरपंच संघ के अध्यक्ष थे और 2011 में मेरी पत्नी जीती, वो भी सरपंच संघ के अध्यक्ष थी वो।
हाँ। जी जी, हाँ, अच्छा अच्छा, तो दो दो बार मौका मिला है।
तो दो दो बार हमें मौका मिला है, तो हम अपने ग्राम पंचायत का तो समस्या का निदान करते ही थे, अदर पंचायत में भी जाकर समस्या का निदान हम लोग जाकर करते थे।
चलिए, आपके पंचायत में कौन कौन सा गांव है जरा बताएं,
हमारे पंचायत में तो मूल गांव चार ही है, पुरुषोत्तमपुर, धमसर, मंगौली और तरवारा, जगतपुर तरवारा, यही हाँ क्षेत्र में हम घूम रहे हैं।
कौन कौन सा नाम बताएं। ये तमाम गांव क्षेत्र में आप घूम रहे हैं, लोगों से क्या अपील कर रहे हैं?
लोगों से हम अपील क्या है कि हम तो जाते हैं तो लोग पहले ही से तैयार हो जाते हैं कि भाई अब एक बार हम लोग धोखा खा गए हैं, अब हम धोखा खाने वाले हम लोग नहीं हैं। अब परिवर्तन की लहर जो है चरम सीमा पर है।
इसलिए बदलाव चाहती है जनता।
और इसका लाभ मिलेगा।
आसमान छू रहा है, इसका लाभ मुझे मिलेगा।
क्या जनता से कहना चाहेंगी इस बार के चुनाव को लेकर के?
कहना कहें चाहेंगे कि हम सबको सेवा करेंगे, जनता को सेवा करेंगे।
जी। सेवा करने के लिए आप चुनाव के मैदान में हैं।
हाँ। हाँ।
पहले भी आप सरपंच इस पंचायत से रह चुकी हैं और एक बार फिर से तैयारी हो रही है, तो अगर जनता मौका देगी तो उसको और खरा उतरेंगे आप? जी जी।
हाँ जी नहीं उतरेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जी, जिस तरह से समर्थन मिल रहा है, कैसा लग रहा है? जी।
समर्थन से हम बहुत उत्साहित हैं और अपने जनता को नमन कर रहे हैं इसके ऐसा अब अथी सपोर्ट देने।
जी। हाँ। जी। जी। अच्छा, नॉमिनेशन 25 तारीख को आप करने जा रहे हैं और इसके लिए बजाबते पंचायत की सभी जनता को आपने सूचना दे दिया है। हमारे मीडिया के माध्यम से जनता को आप बतलाएं कि नॉमिनेशन कब है और क्या अपील करेंगे।
हम अपने जनता से यही अपील कर रहे हैं कि 25 तारीख को मेरा नॉमिनेशन है, जितने भी मेरे साथी हैं, बुजुर्ग हैं, वो मेरे नॉमिनेशन में आकर के मेरे नॉमिनेशन को सफल बनाएं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।